दीपनगर विकास समीती के सदस्यों ने एक बार पुनह दीपनगर में फैली और वस्था की तरफ शासन पर शासन का ध्यान आकरश्ट कराने का प्रयास किया है जिसकी तहत दीपनगर की समस्याओं से जुड़ा हुआ ग्यापन जोन कमिशनर की अनुपरस्थिती की वज़े से जोन अध्यक्ष रामानद मौरिया को सौपा है इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए एक बार पुनह दीपनगर विकास समिती के पदाधिकारियों ने छेतरवासियों के साथ मिलकर नगर पालिक दिगम भिलाई के जोन दोगी कमिशनर को ग्यापन सौपना चाहा परंतु वे अनुपस्तिती जिसके एवज में मोलभूस सि जिन्होंने तत्परता दिखाते हुए तत्काल छेतर का भ्रमनकर उचित कारवाई करने का आश्वासन दिया है। छेतरवासियों ने अपनी पीड़ा निउस्टीम के समक्षबया की है। हमारे छेतर को उपेच्छित सा एक महसूस है। और दगर दिखाम के दरा हमेशा ही उपेच्छित रहा है। वर्स चार कारकल भीद गये यह पांचवा कारकल उनका चालू हुआ है। इस समय हमारे छेतर में सड़क, नाली, बिजली की समय से अभी तक है। और हम लोग यहां के लोग 100% टेक्सेवल हैं। और टेक्सेवलेन होने के पस्चाद भी हम लोग की जो वह स्विधाय हैं। प्रतित होता है, जैसे कि हम लोग यहां से मनुस्त नहीं है, जानवर हैं। और बिलकुर नीराधारतायक के छोड़ देखें। प्रतित होता है, जब भी कोई भी राजनितिक पार्टी आती है, तो अपना उल्लू सिधा करने के लिए चुनाओं के समय याद करती कि इस बार सड़क बनेंगी, नालिया बनेंगी। लेकिन यह ऐसे ब्रतित होते होते हैं, चार कार काल भी थी लेकिने कभी तक किसी प्रकार का नहीं हुआ है। और इस कार काल में आज हम लोग आएं यहां पर तो जोन मेडम से मुलाकात नहीं हो पाई। जोन अध्याच सिरी रामनान मोर्ज से मुलाकात किये और उन्होंने अस्वसन दिया है कि इसी ग्रही नाली की व्यवस्ता की जाएगी। और उन्होंने दस इस्टिट लाइट देने का वस्तवसन किया। इसलिए मैं उनको साधुवाद देता हूँ दीवनगर विकार समीती के और से आशा करता हूँ कि हमारे छेत्र में सभी लोगों का ध्यान अकर्शित हो और उन्हों को इंसान समझे कि यहां भी जो दीवनगर हैं इनको भी इनका भी मांग है। और हम लोग हमेशा अप्लिकेशन लेकर जाते हैं उसके बाउच्यूदी कभी मतलब वहाँ कोई कारिय नहीं किया गया। आज हम लोग फिर यहां आए हैं और समस्या लेके अपनी और मतलब थड़क और नाली के लिए तो अभी मतलब अस्वासन मिला है कि नाली और बारिश के वज़द से थड़का काम तो नहीं हो पाएगा। लेकिन उसके जगह मलब डलबा के उसको फड़त आने जाने की ववस्ता ठीक करेंगे। और नाली के लिए भी बुला गया है कि नाली को भी काम उसका चालू करवाएंगे। मैडम के इंतजार में खरें हैं कईके पाखें उसके से मुलाकाज हुए ही जोनत हक से मुलाकार हुए हुए ? जो पानी कर निकासी हो जाते फिर वहां की समस्या कम हो जाए। बावदीप सिम्नगर में तो अभी कोई भी सुधा नहीं है। जबकि सभी जन जितने भी हैं वहां पे वाडवासी हैं। सभी अपना टेक्स देते हैं टाइम पर। सभी चीज करते हैं। हम लोगों को सुधाने मिलें लेकिन अभी फिलहाल अस्वासन मिला है। हम लोग आज दोन नगर में इसलिया हैं। क्योंकि हम लोग मुल्भूत तमस्टाओं को लेकर के यहां पर आगे पुश्चित हुए हैं। जिसमने सडक नाली मुख्य उद्याइस हैंmus As podcast कर नाली सब्सक्रें गभी तहीं मुण इसलिया है। प्रशारसन से जानना चाहते हैं. क्या है अब तक हमारे नगर में किसी भी प्रकार के हमारा दीप नगर बना हुआ है. किसी भी परकार्खी सुधाओं का अभी तक कुछ भी कोई भी सुधाय हमें मिली नहीं है अभी भी हमारे हैं यह हाल है कि गड़्धे इतने बड़े हो गए जिसके करण बच्चे गिर चोके हैं हर वाड में वाड के जन प्रतिन दी द्वारा वाड के कोने कोने में विगास का कार कराये जाता है ताकि वाड में निवास करने वाले वाड वासियों को मूल भुष सुविधाएं उपलब दो हो पाएं परन्तु समस्से परे है कि दीपनगर की तरफ कोई जन प्रितिन दी अपनी नजरे इनायत क्यों नहीं करता एक बार पुना दीपनगर विकास समीती ने प्रयास किया है कि उन्हें भी मोल भुल सिवधाये प्राप्त करने का पूरा अधिकार है देखना होगा कि इस बार क्या इनकी मांगे पूरी हो पाती है या फिर एक बार दीपनगर के रहवासी उप्यक्षा का सिकार हो जाते है ग्रेंड एसी न्यूस के लिए भिलाई से संतो शर्मा की रिपोर्ट